तो हमने शुरूँ किम्हाँ था जादू में यकिन करते हैं और जो लोग जादू में यकिन नहीं करते उन्हें यह कभी नहीं जादू किया है जादू है बीए जाद OFF वह उसमें आप यकिन करते हैं आपको जीवन में सब कुछ मिलता है और उसमें आप यकिन नहीं करते हैं तो आपको जो चाहिए वो कभी नहीं मिलता है जीवन का जादू वास्ताबीक है आप अपना बचपना जिन्दगी भर जी सकते हैं जादवी वरक्षप का आनद लिख जो है बचपन में अपने असमीं आ यह करते थे बचपना एंगलताuciones कि बचपन देगा देवा मुंगी साखर रहा व अकर्वा बालपन देगा देवा मुंगी साखरेटा बालपन अधला खुब आवड ते आपन बालपना में खुब रहन तो लाहंद पंचा गोश्टी पीछे का जबंपूछते हैं इदि किसी को आपको बोलता करना है ना उसमें बोलना चीए तो उसको पुछ उसके बालपन की मतलब पुछन आप चालू करेंगे ना इतना बात इतनी बात करना चालू करेगा पर उसमें वह जायेगा और बोलना चलू करेगा कोई भी वक्तियांस बाथ नहीं करता तो बत्रत पना बहुत अच्छा लगते बच्पना जैसा वह जिन्दगी जीना है वह जॉए व को हैपिनेस वो आनन, तो हमने यह thankfulness, यह जादवी वर्क्शाप का यह आनन लेकर, वो हम कर सकते हैं. जिसके भी पास है, उसे अधिक दिया जाएगा, और वो संगुरुद्ध होगा, जिसके पास नहीं है, उसके पास जो है, सब भी उससे ले लिया जाएगा. उसे अधिक दिया जाएगा, और वो संगुरुद्ध होगा, प्रॉस्परिटी आएगा, और जिसके पास कृत्धग्यता नहीं है, उसके पास जो है, वो सभी उससे ले लिया जाएगा. पाना है, तो आपको देना पड़ेगा, आपको होना पड़ेगा, आपके पास में रखना पड़ेगा, और वो है कृत्धग्यता, being grateful. और आप एदिक पास अपने पास में रखते हैं, तो definitely आपको जो भी है, वो अधिक ज्यादा मिलेगा, नहीं है, वो भी मिलेगा. वह सब भी उससे ले लिया जाएगा ज़िए आप कृतग्य है तो आपको अधित दिया जाएगा और आप समुरुद्ध होगे आपको जो भी चाहिए उसके लिए आपने वो मिलने के पहले ही कृतग्य होना ज़रूरी है जो भी है उसके लिए भी कृत्त क्यों होना जो है और कल अमने देखा था कि अपना फोकस जो है वह सुलुशन के उपर हम रखते हैं ना कि प्राब्लेम के उपर और वह मिल जाएगा तो डिफिनेटली आपको जो चाहिए वह मिल सकता है कि यह अगे हमने देक्ता कि जब आप उठेख सुभण की रोश्य ही के लिए धन्यवाद के अपने जीवन और सकती यंट के लिए धन्यवादेने का कोई कारण नजर नहीं आता तो दोश्त आपका है अपकी नजर आपको चेंज करनी होगी कि हमारे आसपास में इतनी सारी बाते हो रही है इसके लिए हमने धन्यवाद देना चीए उसके लिए कृत्तग्य होना चीए और ऑथर कहते हैं कि धन्यवाद देने का आपको कोई कारण नहीं मिलता है तो दोश आपका है आपको देखना है अपने जीवन में जादू को लाना है यह जादू है इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप कौन है आप कहां से है या आपकी वर्टमान परिश्टियां कैसी है तो तक गयता का जादू आपके समूचे जीवन को बदल ले आपको नहीं क्या है बड़े वेक्टी है छोटे वेक्टी है अमीर है गरीब है उचे है नीचे है पड़े लिखें है या पड़े लिखें नहीं है आप कहां से है आप ध्याद से है आप किसान है, आप बड़े शहर में हैं, पस्मोरिटनसिटी मेंसे हैं, परिसिति कैसी भी हो, favorable परिसिति हो, unfavorable परिसिति हो, जो भी परिसिति है, आप यदी कृतज्य है, जो भी है उसके लिए, तो परिस्तग्यता का जादू आपके समुचे जीवन को पदल देगा जब तक आप कुर्टग्यन नहीं होते हैं तब तक आप अधीक हासिल नहीं कर सकते कुर्टग्य होके ऐसा करके मतलब कुर्टग्य होके या मतलब कुर्टग्य जब तक आप होते नहीं मतलब कुर्टग्यन नहीं है तो ऐसा करए है, तो आप अपने जीवन में प्रवाइट होने वाले जादू को रोग देते हैं। जादू बन्द हो जाएगे अपने जीवन में। जब आप पुर्तग्यन नहीं होते है तो आप बहतर स्वास्त्य, बहतर संबंदो, अधिक खुशी, अधिक धन और अपने नोकरी, करियर या कारोबार की उन्नतिक्य प्रवा को रोग देते हैं आप कोई स्वास्त्य चाहिए, तो जो स्वास्त्य आपके पास में है, उसके परती आपने कुर्टक्य होना है, बहतर संबंद चाहिए, तो जो संबंद आपके है, उसके बारे में हमने कुर्टक्य होना है, जो आपके पास में खुशी है, उसके बारे में कुर्टक्य होना है, जो अधिक धन है उसके बारे में अपनी नूकरी है, अपनी करियर है, अपना कारोबार है, अपना बिजिनेस है, उसकी उन्नती चाहिए, तो सभी के लिए हमने होना है, otherwise ये सब का प्रवा हम रोग देंगे, ये आगे चलेगा नहीं, right? हम आगे बढ़ते हैं, दरसल पाने के लिए देना होता है, और यही नियम है, जो भी आपको पाना है उसके लिए देना होता है, और देना क्या है आपको, देना है कृट्टक गता, और कृट्टक गता का अर्त है धन्नेवाद देना है, और उसके बिना आप जादू की डोर ही क बंचीत रह जाते हैं जिससे आप जीवन में चाहते हैं तो हमको देना है देना क्या है thankfulness देना क्या है gratitude देना क्या है धन्यवाद देना क्या है being grateful वह आपको देना है ज्यान एक खजाना है लेकिन अभ्यास उसकी कुझी है यह भी अभी तक जो मैंने आपको ग्यान दिया वह ग्यान नहीं रह जाएगा कि उसका कुछ नहीं होगा तो हमारे पास में लोग आते हैं तो जो अति हुशार लोग रहते हैं अति हुशार पेशन वो क्या करते हैं जैसा ही prescription मैंने लिग दिया वैसे तुरंट गूगल पर जाएंगे और गूगल पर जाके देखेंगे इसमें क्या-क्या अठाइब है उसका एफेक्ट काशा होता है उसका साइड इफेक्ट काशा होता है और बहुत उसके बारेमें ज्यान ले गी कि और आखरी बोलेंगी नहीं नहीं हिए तो अब्यास करना पड़ता है उसके पर एक्शन लिनी पड़ती है और हम ऐसा बोलते हैं हमको कि application of knowledge is पॉर, अप्लेइड नॉपट नालेज़ीश वो पवर है, तो इग्जी कुईशन इग्जी कुईशन, इग्जी कुईbor आइप इग्जौशन आफ नालेज, जो अग तर। सब्सक्राइब करेंगे कि हम आदे मिनिट के लिए अभी हम जो भी हमारे लाइफ में अभी तक जो भी हुआ है उसके लिए अभी तक का जो है उसके लिए हम धन्यवाद देंगे आके बंद करेंगे सब लोग और राइट नाओ अभी अपने लाइफ में जो हुआ है जो आप मिलाना चाहते जो भी कुछ है आपको जिसके प्रति कुर्टग्यता आपको जतानी है बतानी है वह आप उसके ल सतने हैं कि मैं मेरे मैं मेराश कर रहा हूं कि मैरे हल्थ के लिए बहुत कुट्ग्यandal हुग कि अपर वाले ने बहुत अच्छी डियोय Yay और है कि अच्छा का म कर रहा है कि मैं वह साइंटिस्त के लिए कृतं ही और ऑपको के आप। कि खोच किया नहीं रिसर्च किये और मैंने मेरे आप्रेशन किया तो मुझे एट्रेक ऑप्रेशन किया मैंने तो उसके लिए जो भी लोगों ने उसकी कोच किये वह सभी लोगों के लिए मैं बहुत कृतक गया हूं कि मैं अप्रेशन कर पाया वह दो सर्जनने मेरा अप्रेशन के लिए उनके लिए मैं कृतक हूं यू इसके लिए मुझे कुछ दवाई लेने पड़ी है तो दवाई का जिन्होंने खोश किया रिसर्च किया उनके लिए मैं कृतक ग्रू आप पर पढ़ाय लिखाए होई मेरे माबापने मेरी पढ़ाय लिखाएगी उन्हें मेरे लिए स्टैंड लिया और उन्हें मेरे को पढ़ाया इसलिए मैं डॉक्टर बन पाया उनकी लिए मैं कृत्टक ग्यों कि आपके लिए कृत्क गयों किता जी के लिए कृत्टक गयों मेरे डादा जीए के लिए मैं के अच्छे विए मिरवन ओन ना जी हमको बच्पम में लेके बैठते थे और हमारे उस्कार कर देख ओंसकारों के वजह से आज वाला उनको मैं उनके लिए फिर जान बुच कर जादू शब्द धन्यवात अथि've तोचे और जान सीवीक यह कर आप अधिक जयता अधिक शूश करते हैं अब जानद बुछ कर जादूए को करना हैं कि मुझे भी कहा का मैं जन्यवा बोल करता हूं कि आप जो देते वही पाते समान मातरा है कि तो आपके जीवन में Pam प्रेणाम भी आपकी भावनाओं के समानी बढ़ जाएंगे, आपको रिजल्ट भी उतना ही आएगा जिसके प्रतियाप कृत्तर की हो, उतना रिजल्ट मिलेगा, उतनी जादा मात्रा में मिलेगा, जब हम अपनी कृत्तर करते हैं, तो मैं कभी नहीं बुलना चाहिए, कि सब से उची प्रशम सा शब्दों को बोलना नहीं, बलकि उनके अनुरूप जीना है, सिर्षोंन को पुर्पट पंजि नहीं करना है, Ozon को पैरटिंग नहीं करना है, ठेंक्यु, ठेंक्यु, रगु, ठेंक्यु, ऐसा को बोलगे चलेन जाने का है, हमको इसके आखों में देखन रोज क्या करना है आपको रोज जब आप उठेंगे तब आपको अपनी नियामते गिनना है जब मैंने अपनी नियामते गिनना शुरू की तो मेरी पुरी जिंदगी बदली नियामते मतलब ब्लेसिंग्स कितनी सारी ब्लेसिंग्स आपको उपर वाले में दी हुई है हम देख आप फोकस करते हैं तो हमको जरूर जरूर मिलेगा और ऐसा नहीं कि आज में धन्यवाद दिया तो आज ही मिल जाएगा देखो हम इंस्टन्ट की दुनिया में जी रहे आज तो इंस्टन्ट आज के आज नहीं होगा आपको सबूर रखना कोड़े हम को क्या चाहिए इंस्टन भी घृषए इंश्टन T काफी चाहिए इंस्टन्ट टी चाहिए, हम सब इंस्टन पर दिरज नहीं है अजितरज नहीं हम को, तुरंट चाहिए हम ते के रहे मैंने तो बोला दन्यवाद कुछ नहीं होगा तो आप जब धन्यवाद देंगे, तो तुरंत ऐसा कुछ नहीं करना है, कि तुरंत मुझे कुछ मिलेगा, नहीं मिलेगा, वो वेक्टि मुझे धन्यवाद देना कि है, मैं धन्यवाद दे रहा हूँ, उसने तो मुझे धन्यवाद बोला ही नहीं है, वो भी नहीं करना है बेटी सभी परिस्ट्यव में परिस्टि कैसी Christ होता ही है और focus कहां रहा है जो अच्छा है उसकी और फूकस करतार है ना कि अच्छा ही ढूंगे उसके प्रती कृतग्य होना है, जब आप कृतग्य होते हैं, तो नकरात्मक होना असंभव है, असंभव, impossible है, whenever you are grateful, you cannot be negative, जब आप कृतग्य होते हैं, तो आलोचना करना और दोश मढ़ना असंभव होता है, आप किसी को criticize नहीं करेंगे, आप किसी को blame करेंगे, किसी को दोश नहीं देंगे, जब आप कृतग्य होते हैं, तो दुखी महसूस करना या कोई भी नकरात्मक भावना अरक्षना भी असंभव होता है, आप दुखी भी नहीं होता है, यह को कितनी जादू है यह, आपने देखा होंगा कि हमारा ego इतना बड़ा है, ब करेंगे, इतना जवाय महसूस करेंगे, तो ego आपको निकाल देने का है, ego खतम करने का है, ego को मार देने का है, तो उसका एक तरीका क्या है, being grateful, क्योंकि जब grateful ने साता है, तो अपने में नंबरता दी, नंबरता से हम काम करने, राइट, और इस सितियां चाहे कितनी भी हो, आप हमेशा कृत्त के होने के लिए कोई ना कोई चीज खोश सकते हैं, खास तावर पर तब आप यह बाद जानते हो कि आपकी कृत्त के लिएता, हर नाकार मुख पर रिसिज्दी को जान से बदल देगी, भोजन और पे पदार्थों के पदार्थों में कृत्त निता का ज्यादू, कि यह हम अभ्यास करते हैं, उसका अनवह लेते हैं, तो तातकार करने का एक ही तरीका है, सचमुच उस चीज के, उस चीज का स्वाद लेना है, जिसे आप खापी रहें, जब आप अपने भोजन पे पदार्थों का वाकई स्वाद लेते हैं, तो आप दरसल उसकी कंदर कर रहे हैं, या कृतर में हो रहे हैं, आपने क्या करना है, जब आप खाते हो, पिते हो तो आपने कुछ भी नहीं करने का है, खाना खाने के समय खाना खाना, पानी पिने के समय पानी पिना, जब जायेगा और वो भोजन जो हो आपको बहुत एनर्जि देगा और कम भोजन में आपको बहुत जैदा एनर्जि मैं GR अबंडे क्या करनाएं। ऐसकंऄने और निकालकर उस चीश को देखे यसे आम खाने पिने वाले और मन हमान या जोर से जादुई शब्द जिन्यवात का है और यदि आप कर सके तो बस एक निवाला ही ले और सच मुछ उसका स्वाद लेना है इससे न सिर्फ आपका आनंद बढ़ेगा बल्कि आपको कहीं अधिक रुत अगयता महसूस होने भी मदद दो लेगी कि ठीक है नकि किया करना है फोजन किना ऐ है उसको बटी कोई और जो भी आपको स्वासते उसके परती आपने हमने देखा बहुत कुछ तक यह होना है यालू बने क्योंकि जिस भी व्यक्ति से आप मिलते हैं वह हर व्यक्ति मुश्किल युद्ध लड़ रहा है यह को क्या है हमारे रिष्टों में हमको लगता है रहे उसने मुझे ऐसा क् क्या है इसने मेरे से अच्छा बरता नहीं किया हूं पता Jew वहाला व्यक्ति कौन सा युद्ध लड़ अपने लइव में हम क्या हैं इधर से याएं वह सांने वालड़ व्यक्टि ऊदर से आ रहा है और उसने मुझे नमस्ते नहीं किया में देखा भी नहीं था जो मुझे क् देखा भी नहीं थिन्हों स्मैल इपने आपको क्या समझता है आछ्ट तो मुझे फॉर इफना यह चोड़ दिया का परसों मिलाता तो उसने मेरे उपर comment डाल झाल दिया था हमारे दिमाद में शुरू हो जाता है है पताने वह कुनसे condition में बताने उसका किसि का साथ में जगड़ा हो कंडीस टेने उसके उसका उसके पतनी के साथ மेज़गड़ा है उसके कि देखना है जगड़ रहा है कि इसा क्यों कर रहा है इसके जिंदगी में इसा क्यों हो रहा है क्या यह मुश्किल में है उसका स्वास तेखा रहा है शहरीक स्वास तेखा रहा है मांसिक स्वास तेखा रहा है क्या हो क्या रहा है तो उसके प्रति में करोना जाताता हूं और उसको समझ लेता हूं वेक्ति को कि ऐसा क्यों कर रहा है हो तो हमारे रिष्टे बहुत अच्छे बन गए उसमें भी मैंने देखना है कि मैं उसके लिए क्या कर सकता हूं और बैयालू बनना है को आकरशेन का नियम कहता है कि समान को आकरशिड करता है इसका मतलब है कि आप जो चाहते हैं आपको अपने मन में उस़ी के समान की तरह जरूर्स बनाना ही जोगा ङुई कोई मेंड़े उपर गुश्ण करता है तो सम assertive करता है मैंने ऐसा क्या किया कि मेरे उपर गुस्ता कर रहा है उसे मेरे अंदर जाकना है कि आकरशन का नियम कहता है समान समान को आकरशित करता है कुछ तो भी मैंने किया होंगा इसलिए वह ऐसा कर रहा है फिर अपने इच्छा को खुट की और आकरशित करने के लिए आपको ऐसा महसूस करें ना होता यह जैसे वह पूरी हो चुकिए है यहां के आप का ऐसा वैसा ही होना चाहिए जैसा मनजाई चीच मिलने पर होता है आपको जो भी चीच चैए जो भी आपकी इच्छा है उसकी ल करना है और उसके ब्रति मैंने कुर्षतरग्य होना है और जैसा वह चीज मन जाए हो चुकी है चीज जेंग मिल चुकी है वैसा यह हम धन्यवाद उसको कहते हैं वैसा महसूस करते है तो डेफिनेटली वह चीज मुझे मिल जाएंगा हमको यह भी बता है उतर ने कि कि लगते अंगार को पकड़ना जैसा होता है कि आप उठाते तो किसी दूसरे पर सेकने की इरादे से रहं लेकिन जलते आ में MOD करता है कि जर महीने पिना है और मर जायेंगा सामने वाला ऐसा मुझझे लगता है तो करोड करने से अपनेु खराब होता है रोड करता है क्रोड आदमें तब करता है कि मुझे ऐसा लगता है कि मैं राइट हूँ हमको आज से क्या करना है आज से हमको बिंग राइचियस चोड़ देना है और भी सही हो सकता है कि अगे चलके हर दिन में खुद को मैं सब्सक्राइब दिलाता हूं अरब आइंस्टेन बोलते हैं बहुत इंपॉर्टेंट है कि मेरा अंदरनी जता बाहरी जीवन दूसरे लोगों के श्रम पर निर्वर है और यह भी याद दिलाता है कि मुझे जितना मिला है और अब भी मिल रहा है उसी अनुपात में देने क के लिए मुझे बहुत मैंद करनी चाहिए नोबल पुरस्कार विजद्वा एटीन सेवंटेनाइं नाइटीन फिफ्टी फाइव दुनिया के सबसे महान साइंटिस्ट अलबर्ट आइंस्टेन वो बोलते हैं ऐसा लोगों को हमने कृत्तग्य होना ज़रूरी है लोगों के परती है आकरशन का नियम है इसकारता यह है कि अपनी और बहतरीन परिणामों को आकरशित करने के लिए आपको अपने विचारों और भावनाओं का इस्तमाल करना होगा और इसका एक आसान तरीक का है बहतरीन परिणामों के लिए कृत्तग्य होना उसके लिए मैंने कृत् परिणामों को आकरशित करने से रोपती है और यह सुनिचित करती है कि आपको मंचा ही चीज मिल जाए और मंचा ही चीज मतलब भेहतरिन परिणाम जादू को याद रखे जादू के साथ यही चीज है आपको जानना होता है कि यह अब भी यही है हमारे चारों और है, अन्यता यह आपके लिए अदुरुष्य बना रहता है, है न, तो आपको जादू को याद रखना है, लास्ट भी है, है न, लास्ट लाइड, कुछ तोड़ी बचिये, आप यह सवाल पुश कर, यह जादू यह अभ्याद शुरू कर सकते हैं, कौनसा सव इससे हम चालू कर सकते हैं, हमारा आश्का दिन, है न, और जो कल चीज़ा अच्छी होई थी, उसके प्रति हमने पुरुत्तग्या होना है, जब भी आप कोई सवाल पूछते हैं, आपका दिमांग तुरंती जवाब की तलाश करने लग जाता है, आप सवाल पूचेंगे कल कोई सी चीज़ अच्छी होई थी, क्या आपको कोई बेहतरिन खबर मिली थी, क्या आपने जादू से अपनी इच्छा को साकार या प्राप्त किया था, क्या आपने खास तौर पर खुशे महसूस की थी, क्या आपको किसी मिल्टर का फोन आया था, जिससे आपकी लंबे समय से कोई बात्चीत ने होई थी, क्या कोई चीज आपकी लिए बहुत अच्छी तरह होई थी, क्या आपको कोई बेहतरिन फोन, कॉल या इमेल मिला था, क्या किसी ने आपकी प्रशंसा की थी, क्या सम्मान का इजार किया था क्या किसी ने कोई समस्या सुल जाने में आपकी मदद की थी क्या आपने किसी को मदद की थी यह सवाल यह आप पूछते थे कि कल क्या हुआ था और यहां से दिन शुरू करते हैं कि मुझे दे क्या ब्लेसिंग्स है तो आपका दिन बहुत बहतरी जाएगा जब आप हरे को याद करें और लिखे तो कृतक्या बने और इसके लिए जादूई शब्द धन्यवाद करें तरह का आपको याद करना है आज क्या क्या हुआ था और ये सवाल है इसका आप फोटो निकाल के रख सकते है ये किताब में भी है और कल्के जिन के लिए याद करना है उसके लिए एक रुटतक्यता महसूस करना है और फिर जादूई शब धन्यवाद करना है जब आप आज के बाद या जादूू या अभयास करना चाहेंगे, तो आप इसे बदल बदल कर कर सकते, ह然 अभी तक जो किया बदल बदल कर करते हैं, कुछ दिन वर्दानों को लिखना है, कुछ दिन ब्लेसिंस को तरि नयार करना है, कुछ दीन अपने को जो चीज चाहे उसके बारे में हैं तो कुछ दिन क्या करना है सौ कदम के बारे में प्रैक्टिस करना है तो यह हमने आज तक देखा have ya, आज का अभ्यास बताता हूं वैं आज का अभ्यास जादू या अभ्यास करमा का 820 आखरी का हैs जादू को याद रखे, जो हमने अभी तक जादू किया है, उसको याद रखना है, कैसा याद रखना है, अपनी नियामते गिने, रोज तुबह उटके, count your blessings, दस नियामतों की सुची बनाएं, लिखे कि आप क्यों कृतग्या है, अपनी सुची दोबारा पड़े, और हर निय नियामत के अंत में कहे, धन्यवाद, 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 उस नियामत के लिए ज़्यादा से ज़्यादा महसूस करे, अब तक इस पुस्तक में आपने 280 नियामते लिख चुके होगे, 28 दिन आप रोज नियामते लिखते है, 28 दिन आप रोज नियामते लिखते है, 28 के पास में 280 ब्लेसिंग अभी तक कवर हो गयों लिखियोंगी आपने टोटल जिए आप अठाई जिन तक ये करते हैं कल के वर्दानों को याद रखते हुए ज्यादू का स्मरण करें और उन्हें लिख लिए कुछ से सवाल करें वे कौनसी अच्छी चीज है जो कल हुई थी बहुत बढ़ा इंपॉर्टन सवाल है आज का दिन जुरू कहां से करना है कल क्या क्या अच्छा हुआ था कल की सत्व तोले जब तक कि आप संतुष्टन हो जाए कि आपने उस दिन की वर्दान याद कर लिए और लिख लिए जब आप रत्ते वर्दानों को याद करें तो मनी मन इसके लिए जादुई शब्द धन्यवात कहें आज के बाद या अभ्यास लिखित सूची के रूप में कर सकते हैं या फिर जोर से बोलकर या मनी मन याद करके कर सकते हैं आप कल की उन चीजों की संक्ष अभ्यास ना सकते हैं 54 दिया कि लिख को अब आधिक विस्रुस्त सूची बना सकते हैं और बता सकते हैं कि आप उनके लिए क्म ऑबेरे जो इक आश का मैं A Short अब आपको अभ्यास करना है आज राल सोने से ठीक पहले रोजे करना है अपना जादुई फत्र एकात में ठामें और बिन भर में हुई सबसे अच्छी चीज के लिए जादुई शब्द धन्यवाद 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 कहें